आज का जो लेसन है बेटा हमारा वो है कार्यालय लेखन और प्रक्रिया। तो इस जो चैप्टर में है बेटा कार्यालय, यानी कि जो भी कार्यालय होते हैं हमारे, दफ्तर होते हैं सरकारी या कोई भी हमारा इंस्टीट्यूट का कार्यालय है, तो कहता है कार्यालय लेखन किस प्रकार किस प्रकार करें हैं। जैसे हमें कोई सरकारी पत्र लिखना है, अर्ध सरकारी पत्र लिखना है या किसी प्रकार का पत्र लिखना है तो वो हम कैसे लिखें। कार्यालय लेखन और प्रक्रिया। तो लेसन है बेटा हमारा कार्यालय लेखन और प्रक्रिया, लेसन नंबर फोर्टीन। और पेज नंबर जो है आप ओपन करेंगे 165, पेज नंबर 165, लेसन है 14 और लेसन नेम है कार्यालय लेखन और प्रक्रिया। तो इसमें जो है बेटा हम पढ़ेंगे औपचारिक पत्रों के बारे में कि जो औपचारिक पत्र हैं वो किस प्रकार लिखे जाते हैं। तो औपचारिक पत्र क्या होते हैं बेटा, जैसे हमने पहले भी पढ़ा है कि जो पत्र हैं वो दो प्रकार के होते हैं, <clears throat> औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र। तो औपचारिक पत्र में क्या होता है कि जो हम सरकारी अधिकारी, कार्यालय या प्रधानाचार्य किसी भी संस्था के, किसी भी संस्थान के जो है अधिकारी को लिखते हैं तो वो कहलाते हैं हमारे औपचारिक पत्र। अनौपचारिक पत्र क्या होते हैं, जिनको हम अपने संबंधियों को लिखते हैं, जिनमें हमें कोई भी औपचारिकताओं का वहन नहीं करना पड़ता, हम अपनी मर्जी से जो है लिख देते हैं, तो वो पत्र कहलाते हैं हमारे अनौपचारिक पत्र। तो औपचारिक जो है लेखन किस प्रकार करते हैं, औपचारिक पत्र हैं, टिप्पणी है, मुख्य टिप्पण है, अनुषंगिक टिप्पण है। तो ये टिप्पणियां किस प्रकार लिखते हैं, अनुस्मारक, अर्ध सरकारी पत्र, स्वतः स्पष्ट टिप्पणी, कार्य सूची, कार्यवृत्त, प्रेस विज्ञप्ति और परिपत्र। ये सब हम पढ़ेंगे इनके बारे में कि हम कैसे लिखें और किस में जो है किस प्रकार की विशेषताएं होती हैं। तो हम जो है लेसन स्टार्ट करते हैं बेटा। जवाब देना है किसी ऐरे गहरे को नहीं, बल्कि मुझे समंदर को जवाब देना है। तो ये लाइनें हैं वेणु गोपाल जी की, जो हिंदी कवि हैं वेणु गोपाल जी। तो वो क्या कहते हैं कि मुझे जो है किसी ऐरे गहरे को जवाब नहीं देना, मुझे समुद्र को जवाब देना है। कि यानी कि मुझे बहुत गहराई तक जाना है इन चीजों की, काफी लंबा समुद्र है ये लेखन प्रक्रिया का, जो हम कार्यालय लेखन करते हैं तो बहुत सारी ये नहीं है कि पत्र के टाइप में ही लिखते हैं, तो बहुत सारी जो है टिप्पणियां, कार्य सूची, कार्यवृत्त, प्रेस विज्ञप्ति, परिपत्र, बहुत सारी जो है इसकी शाखाएँ हैं जो हम ए, ए, केवल एक पत्र के रूप में ही नहीं लिखते हैं। तो कहता है मुझे समग्र का जवाब देना है, यानी कि मुझे इन चीजों के यदि पढ़े पढ़ने पर ही पता चलता है कि कितनी गहराई से इन्हें पढ़ना जरूरी है। तो आपको किसी आम सरकारी दफ्तर में जाने का अवसर अवश्य मिला होगा। तो क्या कह रहा है पाठकों को कि आप किसी आम सरकारी दफ्तर में जरूर गए होंगे, जहाँ आपने कागजों और फाइलों के ढेर देखे होंगे। ये फाइलें दफ्तरों के कामकाज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। सरकारी का, कामकाज की गाड़ी फाइलों के पहिए पर ही दौड़ती है। तो बच्चों सरकारी जो काम है वो किसके उस पर दौड़ता है? फाइलों के फाइलों के पहियों पर ही दौड़ता है सरकारी कामकाज। किसी भी विषय पर विचार करने और उस पर निर्णय लेने के लिए उस विषय से संबंधित एक फाइल होती है। देखिए कोई भी जो विषय होता है उसके ऊपर सबसे पहले फाइल के ऊपर लिखा होता है कि जो ये फाइल है ये किससे संबंधित है। तो कहता है सरकारी कामकाज जो है हर कामकाज की हर विषय की एक फाइल होती है। उस विषय से संबंधित जो प्रस्ताव या पत्र बाहरी व्यक्तियों या दूसरे कार्यालयों से प्राप्त होते हैं उन्हें फाइल के दाहिनी तरफ रखा जाता है। किसी प्रस्ताव या विषय पर विचार के लिए जो टिप्पणियां लिखी जाती हैं या मंतव्य प्रकट किए जाते हैं वे फाइल की बाएं तरफ लगे पृष्ठों पर होते हैं। तो देखिए क्या कहता है कि जो फाइलें बनाई जाती हैं उनका भी एक सिस्टमेटिक तरीका होता है। जो किसी भी विषय की फाइल बनती है जब, तो उसका एक सिस्टमेटिक तरीका होता है, एक सिस्टम होता है। तो कैसे होता है बच्चों सिस्टम? कि सबसे पहले क्या बताता है आपको कि उस विषय से संबंधित जो प्रस्ताव या पत्र बाहरी व्यक्ति या दूसरे कार्यालयों से प्राप्त होते हैं। देखिए जो पत्र जो है बाहरी व्यक्तियों से या दूसरे कार्यालयों से होते हैं तो उन्हें जो है फाइल के दाहिनी तरफ लगाया जाता है। देखिए जब आप फाइल खोलते हैं बेटा तो एक पेज, जैसे आप पुस्तक ही खोले हुए हैं, एक तो पेज आपके दाहिने तरफ है, एक पेज बाएं तरफ है। तो कहता है कि जो दूसरे कार्यालयों से पत्र आते हैं वो जो है फाइल की दाहिनी तरफ रखे जाते हैं और किसी प्रस्ताव या विचार पर, विषय पर विचार के लिए जो टिप्पणियां लिखी जाती हैं या जो अपने मंतव्य प्रकट किए जाते हैं किसी विषय पर, वो फाइल के बाएं के तरफ की लगे पृष्ठों पर होते हैं। तो जैसे कि अभी ऊपर बताया गया है, फाइल के बाएं तरफ का हिस्सा टिप्पण के लिए और दाहिनी तरफ का हिस्सा पत्र व्यवहार को संजोकर रखने के लिए होता है। टिप्पण क्या होता है बेटा? किसी किसी भी विषय पर टीका टिप्पणी करना, अपने विचार प्रस्तुत करना।
तो बाहरी व्यक्तियों के बेटा दाईं तरफ़ या किसी कार्यालय से आए हुए पत्र दाईं तरफ़ संजोकर रखे जाते हैं और बाकी जो अपनी टिप्पण से संबंधित अपने विचार विमर्श हैं, अपना जो विचार है किसी विषय पर, तो वो दाईं बाईं तरफ़ रखे जाते हैं। तो दूसरे कार्यालय से प्राप्त दाहिनी तरफ़ और अपनी टिप्पणियाँ वगैरह बाईं तरफ़। तो सरकारी कार्यालयों की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए इन पत्रों को कई श्रेणियों में बांटा गया है। और जो ये पत्र हैं इनको भी कई श्रेणियों में बांटा जाता है। जैसे किसी कार्यालय से पत्र आते हैं तो उन पत्रों को भी कई जो है फॉर्मेट होते हैं, उनके कई जो है प्रकार होते हैं उन पत्रों के। तो कौन-कौन से प्रकार होते हैं बेटा, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो मसलन कई पत्र सूचनाएँ मांगने या भेजने के लिए लिखे जाते हैं। तो क्या है कि कई पत्रों में तो सूचनाएँ मांगी जाती हैं या भेजी जाती हैं। कुछ पत्रों द्वारा मुख्यालय या बड़े अधिकारी अपने अधीन अधिकारियों या अधीन कर्मचारियों को आदेश देते हैं। तो कुछ पत्र तो क्या होते हैं, सूचना मांगी जाती है, और कुछ पत्रों में जो है <coughs> अपने जो अधिकारी हैं अपने से नीचे वाले अधिकारी को आदेश देते हैं कि यह काम ऐसे करना है। कुछ पत्र जो है अखबारों को विभागीय गतिविधियों की जानकारी देने के लिए भेजे जाते हैं। हर श्रेणी के पत्र के लिए एक विशेष स्वरूप जो है निर्धारित होता है। इस पाठ में हम उन्हीं अलग-अलग स्वरूपों के बारे में चर्चा करेंगे। इन स्वरूपों की जानकारी प्राप्त करने के लिए हम किसी कार्यालय में चलते हैं। आप इसका नाम जानना चाहेंगे? अजी नाम में क्या रखा है, चलिए हम सब हम इसका नाम रखते हैं अखिल भारतीय साहित्य एवं संस्कृति संस्थान। तो देखिए जो अब आप कहाँ पर जा रहे हैं, अखिल भारतीय साहित्य एवं संस्कृति संस्थान पर। तो वहाँ पर जो है आप कार्यालय देखने जा रहे हैं कि कार्यालय में किस प्रकार पत्र व्यवहार होता है। यह है संस्थान का मुख्यालय, जिसे महानिदेशालय के नाम से जाना जाता है। तो बच्चों अब आप कहाँ चल रहे हैं, अखिल भारतीय साहित्य एवं संस्कृति संस्थान में। और यह संस्थान का जो है मुख्यालय है उसमें आप जा रहे हैं, जिसे महानिदेशालय के नाम से भी जाना जाता है। तो अखिल भारतीय साहित्य एवं संस्कृति संस्थान का जो मुख्यालय है उसे क्या कहा जाता है, महानिदेशालय भी कहा जाता है। देश भर में फैले तमाम क्षेत्रीय कार्यालय इसी के नियंत्रण में आते हैं। तो देश भर में जितने भी अखिल भारतीय साहित्य और संस्कृति के संस्थान हैं, देश में जितने भी साहित्यिक संस्थान हैं, साहित्यिक एवं संस्कृति संबंधी, वे सभी जो है किसी भी क्षेत्र में हैं तो वे सभी जो है इसी के अंतर्गत आते हैं, अखिल भारतीय साहित्य संस्थान के अंतर्गत। जो जैसे मान लीजिए आपके Gharaunda क्षेत्र में अगर कोई साहित्यिक संस्थान या फिर इधर इंद्री क्षेत्र में है, तो ये सारे जो क्षेत्रीय कार्यालय हैं ये किसके अधीन आते हैं, अखिल भारतीय साहित्य एवं सांस्कृतिक संस्थान के अधीनस्थ हैं।
देश भर में फैले जो तमाम क्षेत्रीय कार्यालय हैं, आइए हम इसके अंदर चलते हैं। अब देखिए हम अंदर जाते हैं महानिदेशालय के। यह है महानिदेशालय का प्रशासन विभाग, जहाँ से इसका प्रशासन चलता है। यहाँ एक अनुभाग अधिकारी संकरनन जी पूरी गंभीरता से किसी मसले को सुलझाने में व्यस्त है। तो अधिकारी का नाम है संकरन। सामने एक पत्र पड़ा है जो मसले का केंद्र बिंदु है। पत्र मुंबई के क्षेत्रीय अधिकारी क्षेत्रीय कार्यालय से आया हुआ है और इस प्रकार है। तो देखिए औपचारिक पत्र है बेटा, फॉर्मल लेटर जिसको आप बोलते हैं। तो कहाँ से आया हुआ है? मुंबई से। और किसके पास आया हुआ है वो भी आप देखेंगे। तो देखिए बेटा, आप जो यहाँ पर आपको सिखाना चाह रहे हैं वो क्या है कि क्षेत्रीय अधिकारी के पास से यदि अधिकारी के पास पत्र आता है तो उसको लिखने का तरीका क्या होता है। यानी कि हम यहाँ पत्र लिखने का तरीका सीख रहे हैं कि एक सरकारी पत्र कैसे लिखा जाता है। तो सबसे पहले देखिए, जो सेंडर है पत्र का, जो भेजने वाला है, ठीक है, उसका एड्रेस हम लिखते हैं। तो जो पत्र भेजने वाला है वो कौन है बेटा? जैसे हमने ऊपर पढ़ा है कि मुंबई के क्षेत्रीय कार्यालय से आया है पत्र। तो मुंबई का सबसे पहले हम जहाँ से, यानी कि जो सेंडर है पत्र भेजने वाला है, उसका पता लिखते हैं, मुंबई, ठीक है। राइट हैंड की तरफ जैसे इन्होंने दिया हुआ है, पेज नंबर 166 हम देख रहे हैं। तो ऊपर दिया है अखिल भारतीय साहित्य एवं संस्कृति संस्थान, अक्षेत्रीय कार्यालय मुंबई। कहाँ से आया है पत्र? अक्षेत्रीय कार्यालय मुंबई से। और आया किसके पास है? अखिल भारतीय साहित्य एवं संस्कृति संस्थान के पास। तो स्टार्ट कैसे करेंगे बेटा इसको हम, जैसे राइट हैंड की तरफ लिखा हुआ है मुंबई और उसके नीचे जो है जो है उसके साथ डेट मेंशन है। जब हम सरकारी पत्र लिखते हैं बच्चों, उसकी बात की जा रही है। उसके जैसे आज क्या है, हमारी डेट है 26, तो 26 नवंबर जो है 2020। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इसकी जो पाँच छह में जो भी इसका मतलब ये रहा है मुद्दा, तो वो डेट मेंशन की हुई है इसमें मुंबई का। फिर जो है यहाँ से बाद में शुरू होता है जिसके पास जो पत्र है रिसीवर का संबोधन। तो सेवा में पत्र आया किसके पास है? महानिदेशक के पास आया है।
सेवा में महानिदेशक अखिल भारतीय साहित्य एवं संस्कृति संस्थान तिलक नगर नई दिल्ली। तो ये यहाँ आ जाएगा रिसीवर का संबोधन। फिर विषय है मोबाइल फोन पर होने वाले व्यय के लिए निर्धारित सीमा, कि मोबाइल फोन पर जो व्यय होता है कितना स्पेंड की, किया जाए, उस पर क्या निर्धारित सीमा कोई बनाई जाए। महोदय, कृपया अपने परिपत्र का स्मरण करें जिसकी संख्या चौबीस तेरह थी, जो 23 नवंबर 2004 को जारी किया गया था। परिपत्र में हिदायत दी गई थी कि मोबाइल फोन पर महीने में 2000 से अधिक खर्च नहीं किया जा, जाना चाहिए। इस संबंध में निवेदन है कि मुंबई स्थित क्षेत्रीय कार्यालय की गतिविधियाँ अत्यधिक व्यापक हैं। देश के तमाम फिल्म और टेलीविजन निर्माता मुंबई में ही हैं। इनकी वजह से विभिन्न विधाओं के कलाकार बड़ी संख्या में मुंबई में ही निवास करते हैं। साथ ही निदेशक को देश के विभिन्न नगरों में स्थित कार्यालयों एवं अक्षेत्रीय कार्यालयों से भी निरंतर संपर्क में रहना पड़ता है। साथ ही संस्थान की गतिविधियों के लिए प्रायोजक जुटाने के सिलसिले में देश के विभिन्न औद्योगिक संगठनों से भी लगातार जो है बात करनी पड़ती है। ऊपर बताए तथ्यों की वजह से दो हजार रुपये मासिक की जो सीमा है मुंबई कार्यालय के लिए कम पड़ रही है। पिछले छह महीनों से ये देखा जा रहा है कि मासिक जो खर्च है वो छह हजार रुपए के आसपास आता है। अतः निवेदन है कि मुंबई कार्यालय की विशेष स्थिति को ध्यान में रखते हुए मोबाइल फोन पर मासिक खर्च की सीमा बढ़ाकर छह हजार रुपए कर दी जाए। भवदीय राकेश कुमार निदेशक। ये निदेशक यहाँ क्या आ जाएगा बेटा, सेंडर्स का नेम। देखिए हमेशा जब भी आप पत्र लिखेंगे ऊपर जो है भेजने वाले का जो है पता होता है और नीचे भेजने वाले का नाम होता है, और उसके बाद जो है रिसीवर का पत्र प्राप्त करने वाले का संबोधन होता है। सेवा में लिखने के बाद उसका पद हम मेंशन करते हैं, उसकी जो है संस्थान का नाम हम मेंशन करते हैं और जहाँ से वो संस्थान संबंधित है वो मेंशन करते हैं। उसके बाद विषय आ जाता है, उसके बाद महोदय। तो ये क्या था बेटा कि मोबाइल फोन पर होने वाले जो व्यय है उसकी जो निर्धारित सीमा, देखिए अपने बड़े अधिकारी को पत्र लिखा है क्षेत्रीय अधिकारी ने, छोटे अधिकारी ने बड़े अधिकारी को पत्र लिखा है कि आपने जो है हमें पत्र लिखा था और पत्र संख्या जो है इसमें मेंशन होती है, ताकि क्योंकि बहुत सारे जो पत्र हैं वो होते हैं हाँ, संस्थाओं के पास, संस्थान के पास, तो पत्र संख्या मेंशन करनी होती है ताकि अधिकारी उस पत्र संख्या में जो है देख सके कि मैंने ऐसा कहा था। तो पत्र संख्या जो है मेंशन करनी होती है सरकारी और अर्ध सरकारी पत्रों में। तो इसमें जो है ध्यान देने योग्य बातें हैं।
शंकर, शंकरन जी ने पत्र को पढ़कर बुरा सा मुँह बनाया। यानी कि क्या था और विषय क्या था बेटा कि जो मोबाइल फ़ोन का जो व्यय निर्धारित किया था सरकार, बड़े अधिकारियों ने, क्षेत्रीय अधिकारियों को कि केवल दो हज़ार रुपये आपको मासिक मिलेंगे। तो क्षेत्रीय अधिकारी ने पत्र लिखा है अखिल भारतीय संस्थान को कि सर हमें जो ये खर्च है ये कम पड़ता है और हमें इसके लिए जो है कम से कम छह हज़ार रुपये मासिक जो है खर्च चाहिए। अब देखिए, शंकरन जी ने पत्र को पढ़कर बुरा सा मुँह बनाया। वे पत्र में बताए गए कारणों से कतई सहमत नहीं थे। उन्हें लग रहा था कि खर्च की सीमा को बढ़ाना फिजूल खर्ची को दावत देना है। अगर एक जगह ढील दे दी जाएगी तो ऐसी दस मांगे लेकर लोग सामने आ जाते हैं, लेकिन यह तो उनकी व्यक्तिगत राय थी। भाई शंकरन जी ने ऐसा सोचा। दफ्तर का एक अपना तरीका होता है और निर्णय में अन्य दूसरे लोगों की भी भूमिका होती है। लिहाजा उन्होंने वह पत्र अपने सहायक ज्ञान प्रकाश जी को इस निर्देश के साथ भेजा कि इस पर आवश्यक कार्रवाई की जाए। ज्ञान प्रकाश जी खुर्राट सहायकों में से एक हैं, विभाग में लंबे अरसे से हैं और इस वजह से वे विभागीय ज्ञान के भंडार हैं। उन्हें कार्यालय नियमावली के चलती फिरती लाइब्रेरी कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। यानी कि जो उनके सहायक थे ज्ञान प्रकाश जी, वे बहुत ही इंटेलिजेंट थे। कि ज्ञान प्रकाश जी जो है अपने सहायक को ये भेज देते हैं कि इस पर आवश्यक कार्रवाई कर की जाए और ज्ञान प्रकाश जी जो हैं वो काफी इंटेलिजेंट थे। ज्ञान प्रकाश जी ने तुरंत वह फाइल निकाली जो मोबाइल फोन के खर्चे से संबंधित थी। अब इसमें ध्यान देने योग्य बातें क्या है बेटा? सरकारी पत्र औपचारिक पत्र की श्रेणी में आते हैं। तो सबसे पहले बात क्या है कि यदि एक नंबर में क्वेश्चन आ जाता है आपके पास कि सरकारी जो पत्र हैं वो कौन सी श्रेणी में आते हैं, औपचारिक पत्र की श्रेणी में आते हैं या अनौपचारिक पत्र की श्रेणी में आते हैं, तो आपका आंसर होगा सरकारी पत्र औपचारिक पत्र की श्रेणी में आते हैं। प्राय ये पत्र एक कार्यालय विभाग या मंत्रालय से दूसरे कार्यालय विभाग या मंत्रालय को लिखे जाते हैं। पत्र के शीर्ष पर कार्यालय विभाग या मंत्रालय का नाम व पता होता है। जैसे कि बेटा आप देख रहे हैं सबसे ऊपर क्या है कि कार्यालय का नाम और पता है। देखिए कार्यालय क्या है, अखिल भारतीय साहित्य एवं सांस्कृतिक संस्थान। और फिर जो है कार्यालय का विभाग का जो मंत्रालय है उसका नाम और पता होने के बाद पत्र के बाईं तरफ फाइल संख्या लिखी जाती है। जैसे कि आप देख रहे हैं पत्र के लेफ्ट हैंड की तरफ जो है हमारी पत्र संख्या, जैसा मैंने आपको बताया था। यानी कि सरकारी पत्र लिखते समय आपको किन जो है मुख्य बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले जो है पत्र के ऊपर क्या होता है कि कार्यालय या विभाग का नाम होता है और पता होता है, और बाईं तरफ फाइल संख्या लिखी जाती है जिससे यह स्पष्ट हो सके कि पत्र किस विभाग द्वारा किस विषय के तहत कब लिखा जा रहा है। फाइल संख्या अब मुंबई के तहत लिखा गया है और कार्यालय मुंबई होगा और क्षेत्रीय कार्यालय मुंबई होगा, और जो है किस जो है तिथि को लिखा गया है तो वो भी जो है मेंशन होगी बाईं तरफ। तो पत्र के बाईं तरफ फाइल संख्या लिखी जाती है जिससे यह स्पष्ट हो सके कि पत्र किस विभाग द्वारा किस विषय के तहत कब लिखा जा रहा है। जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसका नाम, पता आदि बाईं तरफ लिखा जाता है। यानी कि जिसको पत्र आप लिख रहे हैं, रिसीवर जो है उसका जो संबोधन है वो बाईं तरफ लिखा जा सकता है। कई बार अधिकारी का नाम भी लिखा जाता है। भाई वैसे तो संबोधन ही उसका पद ही लिखा जाता है, लेकिन कई बार जो है अधिकारी का नाम भी मेंशन किया जाता है। सेवे सेवा में का प्रयोग धीरे धीरे कम हो रहा है कि भाई सेवा में जो है बच्चे लिख भी रहे हैं और नहीं भी लिख रहे हैं, लेकिन जो सेवा में का प्रयोग है वो कम हो रहा है धीरे धीरे। विषय शीर्षक के अंतर्गत संक्षेप में यह लिखा जाता है कि पत्र किस प्रयोजन के लिए या किस संदर्भ में लिखा गया है। तो जो हमने मुख्य बातें देखी हैं बेटा सरकारी पत्र में, तो वो क्या है बच्चे कि सबसे पहले जो है उस संस्थान का नाम लिखा जाता है, फिर जिस संस्थान से पत्र आया है, जिस संस्थान को पत्र भेजा गया है सबसे पहले उसका नाम, और जिस संस्थान से पत्र आया है उसका एड्रेस, उसका नाम, और फिर फाइल संख्या बाईं तरफ, और बाईं तरफ ही फिर रिसीवर का संबोधन आता है। उसके बाद महोदय से पहले विषय मेंशन होता है। तो विषय में जो है जो है विषय जो है शीर्षक के अंतर्गत संक्षेप में यह लिखा जाता है कि पत्र किस प्रयोजन के लिए या किस संदर्भ में लिखा जाता है। तो विषय बेटा हमारे हमेशा छोटा होता है। विषय के बाईं तरफ महोदय संबोधन लिखा जाता है। पत्र की जो भाषा है सरल और सहज होनी चाहिए। कलिष्ठ शब्दों का प्रयोग जो है हमें पत्र में नहीं करना चाहिए। यानी कि जो पत्र लिखते समय ध्यान देने योग्य बातें हैं वो ये हैं कि पत्र में हमें कभी भी मुश्किल भाषा का, कलिष्ठ भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अनेक बार सटीक अर्थ प्रेषित करने के लिए प्रशासनिक शब्दावली का प्रयोग करना ही उचित होता है। कि कई बार क्या है, जो हमारी प्रशासनिक शब्दावली है उसका ही प्रयोग जो है हमें सरकारी पत्रों में करना चाहिए।
इस पत्र के बाईं ओर प्रेषक का पता और तारीख दी जाती है। पत्र के बाईं तरफ़ प्रेषक कौन होता है? भेजने वाला। तो प्रेषक का पता और तारीख दी जाती है और पत्र के अंत में भवदीय शब्द का प्रयोग अधोलेख के रूप में होता है, यानी कि भवदीय शब्द का प्रयोग करते हैं अंत में और भवदीय के नीचे पत्र भेजने वाले के हस्ताक्षर होते हैं और हस्ताक्षर के नीचे कोष्ठक में पत्र लिखने वाले का नाम मुद्रित होता है। मुद्रित मतलब लिखा हुआ होता है और नाम के नीचे पदनाम लिखा होता है और नाम के नीचे जो है उसका पद लिखा होता है। ये होती है सरकारी पत्र लिखने की जो हमारा तरीका है वो। तो सरकारी पत्र लिखते समय हमें जो है इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट है बेटा हमारा कि शंकरन जी ने पत्र को जो है पढ़कर कहाँ पर दे दिया था? ज्ञानचंद जी को। और वो काफ़ी इंटेलिजेंट थे। तो ज्ञानचंद प्रकाश जी ने तुरंत वह फ़ाइल निकाली जो मोबाइल फ़ोन के खर्च से संबंधित थी। खर्च में कटौती से संबंधित थी। फ़ाइल और उसमें लगे परिपत्र उन्हें मुखाग्र थे। यानी कि फ़ाइल में लगे हुए परिपत्र जो थे उनके मुख के सामने थे। फिर भी उन्होंने उन पर एक नज़र डालने के बाद फ़ाइल पर कुछ इस तरह, इस प्रकार की टिप्पणी लिखी। अब देखिए बेटा, मैंने जैसे बताया था आपको टिप्पण दाईं तरफ़ और जो पत्र है वो बाईं तरफ़ फ़ाइल में लगे हुए हैं। तो उस पत्र पर क्या टिप्पणी दी, क्या जवाब दिया? तो टिप्पण कैसे लिखा उन्होंने? तो मुख्य टिप्पण नोटिंग, ये टिप्पण लिखने का तरीका है आपका। यह टिप्पणी मुंबई स्थित क्षेत्रीय कार्यालय के निदेशक के उस पत्र से संबंधित है, जिसकी फ़ाइल संख्या मुंबई का पाँच का, मुंबई कार्यालय पाँच दो हज़ार पाँच है और जो दिनांक पंद्रह मार्च 2005 को भेजी गई है। पत्र में ये निदेशक ने मोबाइल फ़ोन के मासिक व्यय पर लगाई गई सीमा को दो हज़ार रुपए से छह हज़ार रुपए तक बढ़ाए जाने का आग्रह किया है। यानी कि उस पत्र के आने पर क्या जवाब मिला है तो उसका ये कहलाएगा टिप्पणी। इस संदर्भ में महानिदेशालय द्वारा दिनांक 23 नवंबर 2004 को जारी परिपत्र पर ध्यान देना आवश्यक है, जो इस फ़ाइल की पृष्ठ संख्या 12 पर है। इस परिपत्र में खर्च की सीमा दो हज़ार रुपये निर्धारित की गई है और किसी भी परिस्थिति में किसी प्रकार की छूट का प्रावधान नहीं है। इस सिलसिले में कृपया इस फ़ाइल में इसी विषय पर की गई पहले की टिप्पणी को देखें, जो पृष्ठ संख्या आठ पर आठ टिप्पण पर है। टिप्पणी को पढ़ने से स्पष्ट है कि खर्च की सीमा का निर्धारण सभी पहलुओं पर विचार करने के बाद सोच समझ कर लिया गया है। यह भी विचारणीय है कि खर्च की सीमा बोर्ड की स्वीकृति से निर्धारित हुई है और बिना बोर्ड की अनुमति के इसमें किसी भी प्रकार का बदलाव संबंध संभव नहीं है। विचारार्थ प्रस्तुत अनुभाग अधिकारी ज्ञान प्रकाश सहायक। तो अनुभाग अधिकारी और राइट हैंड की तरफ़ उसने लिखा है सहायक अपना पद। सबसे पहले उनके साइन है ज्ञान, फिर उनका पूर्ण नेम है और उसके बाद जो है सहायक उनका पद है। तो अब टिप्पण जब हम लिखते हैं तो बेटा टिप्पण में जो है ध्यान देने योग्य बातें हमारी कौन कौन सी होती हैं? तो टिप्पण में ध्यान देने योग्य बातें हैं, किसी भी विचाराधीन पत्र अथवा प्रकरण को निपटाने के लिए उस पर जो राय, मंतव्य, आदेश या निर्देश दिया जाता है वह टिप्पण कहलाता है। तो बहुत अच्छी तरह से समझ गए होंगे बच्चों आप कि टिप्पण क्या होता है। किसी भी विचाराधीन पत्र को जिस पर विचार किया जा रहा हो अथवा प्रकरण को निपटाने के लिए उस पर जो राय या जो मंतव्य या आदेश दिया जाता है वो कहलाता है टिप्पण। टिप्पण का उद्देश्य उन तथ्यों को स्पष्ट और तर्कसंगत रूप से प्रस्तुत करना है जिन पर निर्णय लिया जाना है। साथ ही उन बातों की ओर भी संकेत करना है जिनके आधार पर उक्त निर्णय संभवतः लिया जाता है। तो जो निर्णय जो है तर्कसंगत है वो भी प्रस्तुत किया जाता है और किस आधार पर यह निर्णय लिया जाता है उन बातों की ओर भी संकेत किया जाता है। टिप्पण का उद्देश्य जो है मामलों को नियमानुसार निपटाना है। टिप्पण का जो उद्देश्य है, लक्ष्य है, मोटिव है, वो क्या है कि मामलों को नियम के अनुसार निपटाना। ये नहीं कि अधिकारी अपनी राय के अनुसार काम करेगा जो उसकी सोच है। नहीं बेटा, जो उन्होंने मेंशन किया है पत्र में पहले या जो पहले टिप्पण में मेंशन किया हुआ है उसके आधार पर ही जो है अधिकारी निर्णय देता है। टिप्पण मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, सहायक स्तर पर टिप्पण और अधिकारी स्तर पर टिप्पण। कार्यालय में टिप्पण कार्य अधिकतर सहायक स्तर पर होता है। तो जो सहायक है वही जो है टिप्पण जो है तैयार करता है। यानी कि अधिकारी जो है, एक तो अधिकारी ही स्तर पर अधिकारी ही टिप्पण तैयार कर दे और दूसरा क्या है कि यदि अधिकारी टिप्पण तैयार न करे, सहायक टिप्पण तैयार करे, जैसे आपने ऊपर पढ़ा है ज्ञान प्रकाश जी ने टिप्पण तैयार किया था एक सहायक ने, तो वो कहलाएगा अधिकारी स्तर पर टिप्पण। तो बेटा सबसे जो यहाँ वन वन मार्क्स के क्वेश्चन आप बिल्कुल साथ साथ अंडरलाइन करते जाएँगे, क्योंकि ये नहीं है कि क्वेश्चन कहीं से भी आपका आ सकता है वन मार्क्स के लिए। और इस पुस्तक में से मैंने पहले भी आपको बताया है कि क्वेश्चन जो आएँगे वो वन वन मार्क्स के ही आते हैं। तो यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि सबसे जो नया वर्ड भी है आपके लिए कि टिप्पण क्या होता है। तो टिप्पण क्या होता है बेटा? विचाराधीन पत्र अथवा प्रकरण को निपटाने के लिए जो राय, मंतव्य, आदेश या निर्देश दिया जाता है वो क्या कहलाता है? टिप्पणी कहलाता है। इसे आरंभिक टिप्पणी या मुख्य टिप्पण कहते हैं। कार्यालय में टिप्पण कार्य अधिकारी सहायक स्तर पर होता है। कार्यालय में टिप्पण कार्य जो है अधिकतर टिप्पण कार्य कौन करता है? सहायक ही करता है। इसे आरंभिक टिप्पणी या मुख्य टिप्पण कहते हैं, जिसमें सहायक विचाराधीन मामले का संक्षिप्त ब्यौरा देते हुए उसका विवेचन करता है। आरंभिक टिप्पण। इस प्रकार के टिप्पण में सबसे पहले मूल पत्र या आवृत्ति में दिए गए विवरण तथा तथ्यों का सार दिया जाता है। फिर निहित प्रस्ताव को की व्याख्या की जाती है और संबंधित नियमों विनियमों का हवाला देते हुए अपनी राय दी जाती है। टिप्पणी लिखने के बाद सहायक अधिकारी दाहिनी ओर अपने हस्ताक्षर कर उसे अपने अधिकारी के सम्मुख प्रस्तुत करता है। जिसे अधिकारी को प्रस्तुत किया जाना है उसका पदनाम वह बाईं ओर लिखता है। जैसे आपने टिप्पण में देखा बेटा कि उधर बाईं तरफ़ अनुभाग अधिकारी लिखता है और दाईं तरफ़ जो है वो ज्ञान प्रकाश लिखा हुआ है और नीचे उसके उसका पद लिखा हुआ है। फिर जो है सहायक जो है अपने अधिकारी को ये टिप्पण प्रस्तुत करता है। फिर उसके बाद क्या होता है कि टिप्पण लिखने से पूर्व सहायक के लिए संबंधित विषय को समझना बहुत ज़रूरी होता है। टिप्पण अपने आप में पूर्ण एवं स्पष्ट होनी चाहिए। जो टिप्पणी है वो बिल्कुल पूर्ण और स्पष्ट होनी चाहिए। इसमें असली मुद्दे पर अधिक बल दिया जाना चाहिए। टिप्पणी संक्षिप्त होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए, बहुत जो है ज़्यादा विस्तार पूर्वक वर्णन टिप्पणी में नहीं होना चाहिए। और जो टिप्पणकार को अपने विचार संतुलित एवं शिष्ट भाषा में देने चाहिए, इसमें व्यक्तिगत आक्षेप, उपदेश या पूर्वाग्रहों के लिए कोई स्थान नहीं होता। कि टिप्पण इसमें जो है व्यक्तिगत आक्षेप, उपदेश या पूर्वाग्रहों के लिए टिप्पणी में कोई जो है स्थान नहीं होता। टिप्पणी सदैव अन्य पुरुष में लिखी जाती है, यानी कि ना तो मैं ना तुम, यानी कि ना तो यह मध्यम पुरुष को संबोधित करके लिखी जाती है, ना यह जो है प्रथम पुरुष को संबोधित करके लिखी जाती है, बल्कि किसी अन्य पुरुष को सम, के संबोधन में यह लिखी जाती है। जैसे हमने पढ़ा है कि टिप्पणी बेटा हमने पढ़ी है तो उसमें जो आपने देखा होगा कि अन्य पुरुष को संबोधित करके जो है टिप्पणी लिखी हुई है। श्री ज्ञान प्रकाश जी के ज्ञान से प्रकाशित होने के बाद फ़ाइल जब शंकरन जी के पास आ गई तो वे पहले से भी भरे बैठे थे। ज्ञान प्रकाश जी की टिप्पणी को पढ़ने के बाद उनकी बाँछें खिल गई। भाई वो तो चाहते ही यही थे। ज्ञान प्रकाश जी की मुख्य टिप्पणी के नीचे उन्होंने अपनी अनुषांगिक टिप्पणी कुछ इस प्रकार से दर्ज की। देखिए, ये तो थी मुख्य टिप्पणी जो आपने पढ़ी। अब अधिकारी ने, देखिए सहायक अधिकारी ने बेटा अपनी टिप्पणी लिखी, उसे कहेंगे मुख्य टिप्पणी या नोटिंग। उसके बाद अधिकारी जो है अपनी टिप्पणी लिखता है, आनुषंगिक टिप्पण जिसको हम बोलते हैं। तो मैं ऊपर जो है तो अधिकारी की टिप्पणी देखिए, आनुषंगिक आनुषंगिक टिप्पणी जिसे हम बोलते हैं, मैं ऊपर लिखी टिप्पणी से सहमत हूँ। साथ ही इस ओर भी ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि मुंबई कार्यालय के निदेशक पिछले छह महीने से निर्धारित सीमा से अधिक खर्च करते रहे हैं, जो परिपत्र का उल्लंघन है। चूँकि परिपत्र में किसी प्रकार की छूट का प्रावधान नहीं है, अतः अतिरिक्त राशि निदेशालय द्वारा दे होनी चाहिए। यह राशि निदेशक के वेतन से काटी जा सकती है। तो जो अधिकारी है वो ये आदेश देता है कि पिछले छह महीने से जो अधिक राशि का प्रयोग कर रहे, कर रही है मुंबई जो क्षेत्रीय कार्यालय तो यह जो है उसके निदेशक के जो है वेतन।